हाई फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू मैं चैनल स्टीट फूट जायका मैं आपका स्वागत है असलाम अलेकूम असलाम अलेकूम तो कैसे है आप सब तो देख रहे हैं अज मेरे साथ अम्मी के साथ है जीनिया आपा भी है तो आज तू बता तू क्यों है आज क्यों है तो क्यों यरेनिया वेला दरते स्टीट सेटीट भी है और तो आज हम फिर से अपने हिसाब में तो है और हमारी बहन आज आई हमारी अज आ हमार सथ एक्सपर्ट तू क्या बनाने वाली है? मैं बनाने वाली हूँ mini pizza expert, खाने मैं मतलब mini pizza तो आज यह ट्राय करें कि mini pizza तो अपके साथ और शेर करने वाली है कि त्राय करने कि आज पर फिर से कैसा बनता है, कैसा नहीं अब मैं तुम क्या बनाने वाली हूँ chocolate cake तो आज हमी बनाने वाले है चॉकलेट केक बिना अंडे का तो चलिए भाई ये एक इक दम उतना नॉर्मल ही वीडियो होगा सीखने के साब से नहीं होगा हमारा सीखना आप लोग ने हम लोग सीखेंगे इलोग दोनों सीखेंगे मैं थोड़ा बहुत चूट करके आप लोग और बतादूँवा कि एलोग कैसा बनाते हैं और रेसीपी कैसी होगी है है यह जारी दे रहात용 बनेगा जो क्की कश face दो चलो देखते है कि में क्या क्या लग लगेगा तो तो यहां पर नौ फिरसीपी के इंगर्डियंट्स दिखाने वले यहां पर अप अपने प्रोफेशनल स्टाइल में खड़े है और यह है वो घरेलू स्टाइल जो कि आप लोग अपने घर पे बनाते हो तो चलो पहले देखते अम्मी के इंग्रीडियंस तो अम्मी बताओ तो सबसे पहले लेंगे हम देड़ वाटी मैं देखा आठा एक वाटी दूद्री पौना वाटी लेंगे हम शक्कर चार चमच कोको पौडर आदा कप दही दो चमच मिल्क पौडर पाव चमच तेल चुटकी बर नमक देड़ चमच बेकिंग पौडर आदे चमच से कम तुनिकर दो चम्मच चोको चीप और एक चम्मच वनीला एसेंस अर यू रेड़ी? तो सबसे पहले ही आपे सब दिख रहे हैं यही सब लेगे हम लेकिन क्या क्या लगिए हम बता इसमें चीज है यह कॉंसे चीज है में? पिंजा चीज पडाल सबसे रहे हैं आने यह एक हम बता है तो दो बता दो मैं पहले यह घए है वें पर शेजवान चिटनी शेवाबर, मेुदा, मेडा, तो दूध मिन पहले हैं सिपी श्टार्ट कर दिये, तो बता हम। जो मैजरमेंट मैं बना रही हूँ अभी डव क्या अभी डव बरूब यह डव सावन बना रही थी मिनी पिजा के लिए जो दो तयार होता है यह दो तयार करी है दो तयार करूं थी? पिजा भी यह 10 ग्राम के एक चमच है चमच से आप 5 चमच लेके तो 50 ग्राम आटा हो जाएगा तो इसलिए कितना 100 ग्राम आटा ले दो बन जाएगा अराम से तो तुने क्या लिए आटा? आटा लिए 50 ग्राम मैं बना रही हूँ जो जल्दी बन जाता है तो तु पहले बेस बना रही है ना मतलब पिज्जे का आटा तो इसमें में दाल रही हूँ बेकिंग पाउडर मेहदे के साथ और पिंच आफ नमक बस अब इसमें में दालूँगी दूद और इसको गुनूगी तो इसमें दूद दाल के पूरा बून देगी तो चलो में इसके बाद अब तुम्हारा काम चालो करो चलो शुरू करते हैं सबसे पहना बिस्मिल्ला करके तो यहां से मैंने सामान कुछ भी नहीं हिलाई हूँ सब ऐसी ही रखावा है तो सबसे पहले लेते हम आदा वाटी दही यह दाल देंगे हम इसमें ठीके इसी के साथ मैं दालूँगी इसमें पाव वाटी यह तेल ठीके यह फोर्चुन रिफाइन का तेल है राई का तेल बिलकुल ने लेना आप मिठा तेल कोई भी भी ले सकते हैं मेजर्मेंट वह एक कप के साथ से ना लाज्ट वुडियो में इस बता आथे मैं द घब कंते है मतलब कोई भी एक कब लेकं मेजर्मेंट करेंके है कोई भी वाटी करार लेकिन टीक度 शॉक करें घंब ऑटी येई है वो अम्मी की बेटी लेकिन इसने भी स्टार्टिंग में 3-4 वीडियो बनाई है जिने आपकोन कौन से बनाई है मैंने बनाई हूँ चिकन लौकी का हलवा चिकन अफगानी पनीर की सब्जी तीन चार रेसिपी बनाई है ना चैनल पर स्टार्टिंग में मुझे लाइटली मतलो मैं अच्छा घर बनाती हूँ हाँ माशालला ये बात है देखो डरा रही आप लोगों को मुझे लाइटली मतलो मैं स्ट्रीट फुट्साइका की बेपी हूँ तो मैंने इसको दो मिनिट तक अच्छे से हाथ दुके तक फेट ली हूँ ठीक है अब मैं क्या करूंगी इसमें ये डालूंगी शक्कर तो शक् में बुट्लियां जम जाती है हुआ है हुआ है मेरा डव डव साबुट्साइब तो यहां पर मैंने अच्छे से शक्कर को चान ली अब फिर से हमारा काम चालो अब फिर इसको मैं दो मिनिट तक अच्छे से मिला लिए अगर आपके पास वह रहता है न विसकर वगेरा उससे तो देखो बहुत जल्दी हो जाता है फेटना लेकिन हम इससे फेट रहे है तो थोड़ा टैम लगता है तो इसको जादा फेटना जितना हो सके उतना फेटना मैदा दालने के पहले मैंने इससे पहले भी बोली थी केक तो यहां पर अच्छे से शक्कर भी मिक्स कर ली मैंने धई और तेल के साथ ठीक है अब क्या करेंगे हम यह जो दूध है यह एक कप दूध है हम सिर्फ इसमें आदा दालेंगे इसी के साथ मैं इसमें दालूँगी यह छोटा है चमच वनिला एसेंस चॉक्लेट केक में वनिला एसेंस हान याता है और ये देढ चमच में दालूँगी इसमें विनीकर यानिके सिर्का आप अपलिस भी इसके जगे पे ले सकती है अब मैं इसको भी थोड़ा मिक्स कर मैं केचप यहा लिए पहले तरह डफ बन गया इसको मैंने थोड़ा बेल दिया इसको शॉटकट में इप्टा दिया अब मैंने तोड़ा सा शेजवान चिटनी और केचप मिलाया है तो तो क्या बनारी चटनी चटनी जो लगाते है ना निचे बेस नीचे नी उपर नीचे टोरवा ना हा इसको फिर ऐसे थोड़ा सी डिजाइन बनाएंगे यह सब चीज़े बहुत करती है यह घर के अंदर यह बहुत का आगा यह बोलो मोमोस बोलो मीठा बोलो गुलाब जामून बोलो यह सब बंते रहता मेरे गर में रोज आय जिन अदर लग़ना ना ना एक खर अब यह बनाएंगे अपने घर के अलाव इससे पहले और यह जो मिलाई थी यह सब हम इसमें मिक्स कर लिये हैं अब हम आते हैं हमारे सूखे वाले मसाले पे यहां पे ले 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 लेगे हम आप हम एक वाटी जो मैदे का आटा लिये है और यह आधा वाटी यह भी इसको हम अच्छे से थोड़ा सा चान लेंगे और यहां पर इसका काम चालो गया है किता अच्छा लग रहा है अभी सही है ना रियाद ना ने तु पहला पूरा बना है किता वे खार है खाना था पड़े अगर आप एक वाटी का ही बना रहे है तो आप तीन चमच कोको पौडर ले लेना ठीक है इसमें मैं कंडेंस मिल्क यूज नहीं कर रही हूँ इसलिए मैंने दो चमच मिल्क पौडर के ले ली हूँ ठीक है इसी के साथ मैं यहां पर दालूँगी आदे चमच से भी कम बेकि रहे हैं तो अब टॉपिंग भाड़ी है कांदा शिम्ला मिर्ची टमाटर और तो अपनी मर्जी से जो है वो डाल दो चिकन नहीं लाई फिर जट पट में चिकन भी करन नहीं आता है तो यहां पर मैंने यह चान ले ओ ठीक है आज देखो आप लोगों को यहां पर सब दीख उसकत नहीं पुर्याखिया होगा पसारा पूरा है दोनों तरफ एक साथ लगे ले लए अब हम इसको क्या करेंगे जो हम जब से जोडड़ से फेट रहे देना अब यहाँ पर हमको वही सिलो सिलो मिलाना है एक ही डाइरेक्शन में क्योंकि मैदा इसमें अगर एट कर लिए ना लिक्विड में तो आप फास फास इसमें नहीं मिला सकते क्योंकि आपका केक फिर वैसी ही सकत हो जाएगा इसके लिए जाए तो ओन स्टार्ट हो गया और और पर ना पड़ता है प्रीट अब यह दस मिनिट के लिए प्रीट मत जाने की घराउं हो जाएगा लाइट चलो कर जिनाबा यह जहां अमें तुम क्या केक डालेगा तो जीना तूब ही दाल सकती ना नीचे दोनों एक सब्सक्ता है आप अपुन ट्राइट तो कर रहे है ऊपर के इस स्टेमें मैं केक बनाऊंगी तो नीचे पिज़ा आरां ने जाएगा इस है पर मेरा चल्दी बन जाएगा बहुँ तो यहां पर मैं वापस से दूद आट कर रही हूँ जो हमने एक कब दूद लिये थे वो ठीक है इसको अभी अच्छे से फिर से मिला लेंगे किरके यहां पर हमारा बैटर सूख गया है इसके लिए बाइब हुई गयाने टॉपिंग इतना टाम लगता है कि पिज़ा बनाने में हां अभी सस्ता पिज़ अब जल्दी बनने के सामें नाश्टर्गार भी जुगाड हो गया तो यहां पर मैं भी यह चमाच की मदस से मिला लूगी टो यहां पर हमारा बैटर अच्छे से तयार हो गया थे है ना मस्स एक दम देख रहे है अपनों इसी तरीका चाहिए मुझे और यहां पर मैंने चोकोछिप्स ली हूँ जो के मैं तोड़े से मिक्स कर लूँगी सब्सक्राइब तो बटर पेपर अच्छे से लगा लेंगे तो तुने इस पर पेपर रखे रखी है तो तो तुने इस पर रखेंगे रखी है अब यह जाएगा इसकी अंदर ऐसे एंगल थोड़ा हाँ ठीक है अब यह जाएगा और अब यह होएगा इसे बेक मोट पर यह तो मैं करूंगी 30 मिनिट दिया है स्टाट कर अब हमें भावी आए दस मिनिट नहीं पांच मिनिट पांच मिनिट ओके वानेटी टेप्रेचर पर स्टाट लाइट चलो गर तो यह इसका पकने के लिए जा चुका है और हमी तुम्हारा प्रोसेस मैंने यहां पे बटर पेपर भी बिचा दी हूं और बटर पेप अब मैं क्या करूंगी यह हमारा जो बेटर है इसको बिसमिल्ला करके दालें और यहां पर मैंने पूरा बेटर अंदर दाल दी हूं अब मैं यह जो चोको चिप्स लिए हूं यह भी थोड़े से लगा देंगे बाई तो यहां पर मैंने चोको चिप्स भी सब दाल दी हूं यहां पर हम इसको थोड़ा सा दो से तिन बार पटक लिए अच्छे से इस तरीगे से अब हम इसको ओवन में कितना 180 डिग्री पे 30 मिनिट तक मैं बेक वापस से करूंगी 30 मिनिट के बाद मैं निकाल के आप लोगों को बताऊंगी छेक करके के यह पका क्या नहीं तो इस दिन देपर मैंने इतने मोटे वाले बेस का बतन ले ली ती शायद मेरे अंदाजे से शायद मेरी वही गल्ती होगी थी कि बहुत मोटा बतन था वो काच का और वो जो चवड़ाई में छोटा था और उचाई में बढ़ा था तो शाय मैं को लगता मेरा कुछ confusion उसी वज़े से हुआ इसलिए आज हम ये केक टिन में बना रहे हैं साथ इंच के ठीक है तो अब हम इसको डालेंगे ओवन में 30 मिनिट के लिए पहले मैं पूरा इसको बेक करूंगी तो यहां पर मैंने टैमर लगा दी हूँ 30 मिनिट का अब मैं ये इसलिए कब निकालेगी अभी निकालके उसको में को वापस पकने छोड़ने का है बिसमिल्ला चीज वगेरा दालके अच्छा तो तो एक मिनिट के लिए चालो हो चुगा है दूआ करो मेरा केक चोकलेट केक एकड़ मस्त बन जाए ओवन में क्योंकि मुझे पूरी खात्री मतलब पूरा वरोसा है जो बेस मैंने रेडी करी हूँ यह अगर मैं कुकर में रख देती थी तो यह चौकलेट केक एक नंबर बनता गैरेंटी के साथ ने आज अच्छा ही बनेगा लोगों की उमीद भी अपने साथ है और आज हमने एक्सपट को लाए है और मुझे पिछल जहन बोलता है वो बड़तल के वज़े से हुआ था इसलिए मैं 30 मिनिट के बाद चेक करके फिर से रखूंगे अब अब इसको यह वापस से पकाईगी क्योंकि इस पर इसने चीज वगेरा एड नहीं करेंगी अब इस पर चीज दालूंगी अब इस पर चीज दालूंगी औ तो यहां पर टी टाइम चालो है देखो कटोने में शुरू हो गए हम लोग नहीं क्योंकि कुप में तोड़ दिया है इसमें ना दिखाओ अब भी अब भी चास्ट तोटावा कप है तो आज क्या क्या दिखाएगा मुझे बता दे एक बार तो क्या क्या दिखाने वाला तो रोज आया कर ऐसा शूट में जीना पर एक कमेंट्स जरूर करना कि आप लोग ऐसा मिलता जूलता वीडियो आगे भी देखना है या नहीं आप लोग को मजा आया के नहीं कमेंट करके जरूर बताना और यह मोजरेला चीज मुझे यह से मजा दे बाए बास मजा आता है इतना भी नहीं तो यहां पर बाए बाए भी दार यह और यह और चिली प्लाइग कर दा लाए अब यह और जाए ने जाए कर भी यह फ्लाइब शुल्ड लग है वह यह चोटा सी है थोड़ा तो बहुत यह ज़्दा लगी गए खाने मैं मैं आगे इसको फोल्ड कर दे ना म वेली इंया कहा पो शॉबना का इणा करो वो डलिए को आ बाहर से को अजी कि खुलेगा। कि अद करें गों कि आ कि खुल नहीं ही हंजा। वंडी तो आ टा Boulder को लगकिए खुलो यह नहीं हो प्रमता का त्सक्राओं के यह भी सिराथ कि पास बहुत समय यह अब आणिगे अब यह अधिन दृट गालेगी अब फिर से अइंत के वह गालेगी तो एक इसने महीनत वहाँ अ मुद्ठ लुग दो उन्यु के तो यह कित्ते समय निकाल हम अब जिसका वरो भांग में टो एक प्लाद गालेगी तो दो अर यह देखो चाहिए साथ में क्या केक और पीज़ा पक्षाइ अभी सोच लिए बनता था मैं भूल रहे जाए ना पानी बनेगा मैं पीज़ा हो गया है कुक अभी तो क्या हालत है तो आखि पिज़ा हो गया है कुक निकालो पड़ा पड़ा जल्दियां भाय केक की रक्षा कितना फास में अच्छा माशा आलला खुश्मी आतक अरी आरी आरे तीक अच्छा खासा माशाला एक नंबर बने लागा जिसकी पर ये उठेगा नम रही तुने तेल लगाई तीक नहीं भूल गई देखें नहीं जी बूली नहीं भूली नहीं मुझा अखाओ चलना भाय यह प्ता चल गई अब इसको पाति लुग यह तो जालू कॉत को जिनाबा इसको 10 मिट एक्ट्रा पकाई ने जिनाबाइ एक्ट्रा पका दी मेने क्योंकि इसका चीज प्रॉपर मेल्ट हुआ ने था हमने निकाल दी निकाल दी लेकिन ने इसमें थोड़ा ओड़ाना चीए था है अब भी बड़ता है अरे लगाना चीए था ते गवरा था तो पका रही थी तो ओवन में पहली बार बना रही थी ना वह अब गराम है थोड़ा रूपो यह थंडा करके नहीं खाया जाता है क्योंकि फिर हमारा चीदे जो क्रिस्पी बना है और नीचे तो जला भी नहीं है ना मैं यह काटी यह हां आहि क्यूबश्र क्यूबश्र कि क्या क्यूबश्र की मुद्वश्र के लागा ना यह ही और खूब आलिश भी लागा कि अ THE आधने खू राय ऐर इसके नहीं चाहिए थी आखो में जाड़ा रहता ना तो मज़ा आजाता है मैंने क्यों पदला रखी थी में को थोड़ा जल्दी बेना के निकालना था तो चलो भाई भी पीज़ा तो अच्छा बन गया अपना जुगाड़ा पास वाला अब आईए यहां पर टाइम देखते हैं में कितना टाइम और रुखेगे चार पाच मिनिट पूरा और पाच मिनिट के बाद देखते हैं अपना केक तो माशाला देखो फूल के उपर आ इस अल्वत रही है अधा है तो सबसे पहला मैं ये एक कांडी से चेक कर लेती हूं है वा ये बन के तैयार हो गया है इसको थंडा मुनीचे करेंगे एग अजया और दाल दके देखो वापस और तेरी तसल्डिक नहीं, मैं भी मैं भी देखो, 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 एकदम केलियर है, यानि के केक मेरा ये रेडी हो गया है, अब मैं इसको धक के रख दूंगी 15-20 मिनिट के लिए थंडा होने के लिए, ठीक है, तो उसके बाद तुम खोल के देखेगे, हा मैंने 15-20 मिनिट के बाद मिलते हैं, ठीक है, तो 15-20 मिनिट हो गया है, यहाँ पर केक हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है, ठीक है, तो ठंडा हो गया है, हाथ लगाने लाइक हो गया है, अब हम क्या करेंगे, यह हमारी छूरी की मदस्त्रे, इसको थोड़ा सा, अब मैं इस मेर तक बिखना नहीं उन्हां यह जानी रहेगा अब भी लेगे और इसको बिसमिल्ला करके पंटी कर लेगे निकला के नहीं वा लिखना करने के बाद वैज यह तो फाइनल यह अभी लेकिन अभी भी नहीं बोलूगा मैं सक्सेस हुआ पूरा काट करने के बादवूसे दिख को रहा है कि रहीसे भी अपनी अल्हमद्दिल्ला डन है अच्छा और क्रेडी एक्सपट और ओवन खोल दी ठी मेरा इसने है न बहाता अच्छा बना है बहुत अच्छा बना ही तो देखो तयार हो गया ना अच्छा नरम नरम केक मेरा अब हम इसको पंटी कर लेंगे वापस से खत्रो के खिलाडी बिसमिल्ला वाव एक नम्बर ना कट करूं पैसा कट करेंगे कैसा कट करूंगी हाँ यह करेगी चलो ठीक है अबड़ा कर दो यूँए वो ही बता दूब के यह मैं ने सच में तीस मिनित ही बेक की मैं चालीस मिनित पैटालीस मिनित बिल्कुल भी नहीं की हूँ वनीला केक में बनाई थी वह भी मेरा थीस मिनुट में बन जाता अगर ये केक टिन में बनाती शायद मेरा वह बरतन मौटा था उस वज़े से में थोड़ा सा भगई गए गए रूप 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 में बाकी हो नहीं वह बाकी हो और हम क्या करेंगे इसके उपर जो चॉकलेट आता ना क्या शिरप हर्शिस हर्शिस वह दाल के खाएगे ना बहुत मज़ी के लगेंगे और इंशाला मैं आप लोगो को ऐसा केक बना के कट करके जो क्रीम बिचा के रूप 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 अभी यह है यह जो को चिप्स केक और सही में फाईदली हमारी सेकेंड डिश सक्सेस हुए ना अच्छी बड़ी मांशना केंड्राइब जरो में बहुत सारी चीज़े यह में बनाने वाले हूं जोके धीरे धीरे मुझे आईगी इसकी timing समझ में इसके लिए मुझे पकाते रहना चाहिए हो इसके में ड़ तो बाते लिए अपको बता विधियो न थोड़ा अपको जरूर बता हूए हो यार क्यों कि ये वीडियो र जैसा केक में लगता है वो एसे ही मेजर में लिए हैं अपने मेजर के हिसाब से लिए ले लिए थे लिए यह बोलना है कि मैं यह ओवन में ट्राय करी हूँ ठीक है मैं वापस से दौर आ रही हूँ कि अगर आप लोग ये ग्यास पे पकाने वाले हैं तो बरबर 45 मिनिट पूरा पका लेना आपका केक ये पूरा अच्छे से रेडी होगा ठीके बिस्मिल्ला अब कि अथरा है अच्छा बना कर के और निष्मिल्ला कि अच्छा करें अच्छा बना करके ऐख रहा है मुप भाइआ है काट कि ऑपर इसके अच्छा रहा देके और म्षणा कहां होए तर्फ ही काट के थ क्फ़ड़ों सब्सक्राइब क्वान इसको थंडी दिवैनिला के सब खाएगा अपर अपी चलिए अच्छा डिवैनिला इसलिव हो गया बहुत इंशाला मैं अगर मैं केक बनाऊंगी तो इंशाला मैं विप क्रीम लाके आपको क्रीम भी इस पे कट करके लगा के बताऊंगे आडवांस इंशाला मैं ट्राय करने की कोशिश करूंगी इसकी रेसिपी आप लोग देखना है तो भाई कमेंट जरूर करना कि यह टाइप का वीडियो बनाऊ हमें चलेगा हमें समझ में आ रहा है आपको मज़ा चीए और परफेक्ट रेसिपी चीए आप कमेंट करके जरूर बताना परफेक्ट रेसिपी तो आते ही रही है सझे लगते हैश्ब में सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब करें है मैं इसकी अपने ब services हlaw ढवर ज aggressive के लिए था हम लग पहनिके मैं अपने देख एक नहीं ब्लब इन झाल